बुद्ध मॉडरेंग सेलाम नमस्कास सरी काद में ज्याविद अंसार अमिताव बच्छन स्प्रेंस करें बरेली उत्रफ प्रदेश शे आपके सामने आज हम लेकर आए हैं शिप प्रेंटिंग है ये 3D शिप स्कृप्चर प्रेंटिंग जी हाँ ये जो आप देख रहे हैं चितरकार हैं ये आप पेंटिंग का निरूइब आस्मान बना रहे हैं अजीम निदा मनसूरी अमिताव बच्चन स्प्रेंस करेंद बरेली उत्रफ प्रदेश के ये मुक्छ चितरकार हैं और एक अच्छे चितरकार हैं इस समय एक 3D शिप है जिसको नोने एक महिने की मेनत के बाद बनाया है पूरी टीम ने इसके अंदर एक काम किया है अभी हम आपको दिखाएंगे कि वो एक शिप है और ये 3D पेंटिंग है उसी का ये एक आसमान बना रहे हैं बहुत बढ़िया काम चला है बहुत अच्छे स्ट्रोक लगा है कि कुछ भी सोचना नहीं पढ़ राया आजीम जी को बहुत शांदार परफेक्शन का नमूना है यहां पर कि सब कुछ नपे तुले अंदाज में हो रहा है और हमारे सामने एक आसमान उतर रहा है पूरा ऐसा लग रहा है कि आसमान जमी पे उतर आया है और ये फाइनल ट डार्किंग पैदा किये है ये शाम का दिरिश है शाम का एक दिरिश बनाया है ये पूरा और ये नीचे पेंटिंग में पानी का एफेक्ट पैदा कर रहे है ये आसमानी कलर का जो आप बिलू टच लिए आसमे है पानी को देख रहे है ये समुदर का पानी बन रहा है यही पानी के अंदर एक शिप अभी आपको तेरता हूँ नदर आएगा बहुत शांदार लाजवाब बेमिसाल ये लेंडस्केप बंड़ायक एक शिप की तेयारी हो रही है यहां पर लगाने की और ये अकेले ही मेनत नहीं किया है जिम्टी ने पूरी टीम ने इसके अंदर काम कि ये एक महीने की अथक पर इश्रम के बाद मेनत के बाद ये शिप तयार हुआ है उसके अंदर काफी लोगों का सायोग रहा जिसमें मैं पिर मुगूब से सुनील कुमार जी का नाम लेना चाहूंगा सुनील कुमार जी ने ही वीडियो ग्राफी की है इसकी फोटोग्राफी की है और शिप को बनाने में आजम अली जी का भी सवयोग रहा हुमेरा निदा ये पूरी एक टीम है कोई भी काम होता है तो अकेले नहीं होता है पूरी टीम होती है उसके पीछे तो इस त्रीडी शिप इसकल्प्यार प्रिंटिंग के पीछे भी सभी लोगों की मेनत है सभ विलकुल ऐसा लग राया है के पानी जी भी थै बहुत शान्दार रहा हुआ हूं पानी की लहरों में हलचल नदर आ रही है और ये डारकिंग करते हुए दूर से लग रहा है कि जमीन और या आसमान समुन्दर और आसमान मिल गया है हम जब समुन्दर के किनारे खड़े होकर देखते हैं तो ऐसा ही दृष नदर आता है कि आकाश और समुन्दर मिल जाता है ये आजम जी थे अभी जो आपने देखा बहुत शांदार ये लाइट टच लगा रहे हैं लेरों के अंदर बहुत बढ़िया अभी आप देखेंगे एक शिप जो पुरानी पीडी का शिप है और आपका मन चाहेगा कि शिप आपके पास भी हो आप इस शिप को अपने ड्राइंग रूम और फैक्टरी के अंदर आफिस के अंदर भी रख सकते हैं और इसका ओर्डर भी आप बनाने के लिए दे सकते हैं अजीम जी ओर्डर पर भी आपका शिप बनाएंगे इसके लिए हमारा कॉंटेक्ट नंबर याद रखिए 9837628926 यह हमारा कॉंटेक्ट नंबर है इस नंबर पर आप कॉंटेक्ट रेंगे शिप बनवाने के लिए बहुत जल्दी एक शिप हमाएं सामने भी होगा इन लहरों पर तेरता हुआ बहुत बढ़िया कितनी कोशिश है इनकी आप देखिए बहुत मेनत की है इसके अंदर शिप पूरा तयार है और यह उसी को लगाने के लिए यहां पर एक पूरा लेंडिस्किप तयार हुआ है यह वाइट कलर सी जो देख रहा है बादल बना है यह समुदर के उपर तयरते हुए बादल बहुत बढ़िया लग रहा है यह और लगवा कि यह तयारी इसकी हो चुकी पूरी और यह फाइनल टच हो रहा है आसमान में लाइट इफेक्ट डालते हुए बहुत बढ़िया आसमान दूरी का भी ऐसास हो रहा है यहां पर हमें गहराई का भी ऐसास हो रहा है और लहरे तो लग रहा है कि पानी जैसे के पेंटिंग के बाहर आने के लिए तयार है थिरी डी पेंटिंग का यही मतलब होता है बहुत शानदार है तयारियां पुरी हो चुकी है और देखिए आख ये ship हमाई सामने है Ship को हैंगिंग कर दिया Lauकने थीरीडी पेंटिंग है ये दी शिप को आप देखिए कितना बढ़ी अलग रहा है ये लोगने इसको पेंटिंग अंदर मरच कर लिया बिल्कुल मैसूस नहीं हो रहा है कि पेंटिंग अलग है या शिप अलग है तैरतवा शिप शिप में आप देख रहे हैं बाहरत की शांद तिरंगा भी नदर आ रहा है और तीन ज्हंडे ओपर शिप के ओपर लहरा रहे है जी है इसका एंकर भी देखिया मूव कर रहा है हिल इसका आप और रहा हमें कर सकते हैं इसके लिए हमारा कॉंटेक नमबर जाद रखिए 9837628926 पूरी टीम का ये कारिया आपके सामने है सभी ने मिलकर इसको बनाया है बनाने में सही हो किया है एक महिने की मेनत का परिड़ाम है ये टीम के अंदर मैं एक बार फिर से सबका न साम देना चाहूंगा सुनील कुमार जी सुनील कुमार जी ने वीडियो ग्राफिक किये आजम अली हुमेरा और निदा जी देखिए आप बिलकुल तयार है और ये 3D एफेक्ट के साथ शानदार लाजवाब बेमिसाल अद्भु द्रिश हमाय सामने है देखिए परिंदे भ परानी पीडी के शिप का एक वंशाज है जी हाँ ये आज ये ये शिप एंटीक है अपने आप में कहीं भी देखनों को नहीं में सकता आपको शान्दार ये रही हमारी पुरी टीम धन्यवाद कि ये ईयुत, हटे शेर रहा हमेटे हाँै अवाँ अ झाल झाल